श्री गणेशाय नमः, माँ सरस्वती नमस्तुभ्यम। मित्रों, आप सभी का स्वागत है मेरे इस चैनल में, जिसका नाम है Palm Blog. नमस्कार। आज हम प्रस्तुत हथेली, इसमें मस्तिष्क रेखा में तीन तीन रेखाएँ निकल रही हैं। मस्तिष्क की क्षमताओं को बहुत तगड़ा कर रही है। और मित्रों, आज हम जानेंगे कि जब मस्तिष्क रेखा में से दो दो तीन तीन रेखाएँ अगर निकलती है, ब्रांचिंग हो जाती है, तो हमारे जीवन में क्या-क्या प्रभाव पड़ता है। प्रस्तुत हथेली का मैं विवेचन एक बार पहले भी संपूर्ण कर चुका हूँ, आप चाहें तो प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। ये एक मॉडल, फैशन मॉडल की हथेली है और इन्होंने बहुत अच्छी डिवाइसेस भी बनाए हैं, इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस, जिस पर हाथ रखकर हम पता लगा सकते हैं कि शरीर में ब्लड प्रेशर क्या है, शुगर क्या है, शुगर कितनी है और क्या-क्या डिसऑर्डर है। उसमें कोरोना की जांच भी हो जाती है केवल हाथ रख लेने से। तो मित्रों, हम इनकी माइंड लाइन को देखते हैं। ये बनी है इनकी माइंड लाइन, बहुत लंबी बनी है, बहुत सॉलिड बनी है। अब माइंड लाइन का जो उद्गम हो रहा है वो देखिए, माइंड लाइन का जो उद्गम हो रहा है और उसमें जो जीवन रेखा मिली हुई है वो थोड़ी सी गुत्थम गुत्था हो गई है। इस प्रकार अगर गुत्थम गुत्था दोनों रेखा हो जाती है, माइंड लाइन और लाइफ लाइन, तब हमारा जो बचपन होता है वो संघर्ष में बीतता है और हमें बहुत छोटी-छोटी चीज़ों के लिए संघर्ष करना पड़ता है। तो ऐसी जाति का इन्होंने भी बचपन में संघर्ष तो देखा है। अब हम थोड़ा सा विस्तृत देखते हैं कि ये लाइन और क्या हमें प्रॉपर्टीज़ बताती हैं। देखिए, इनकी माइंड की लाइन निकली है और चंद्र पर्वत के बिल्कुल नीचे लोअर मून पे चली गई है। ये लोअर मून है, ये मिडिल मून है, ये अपर मून, अपर मून है। बिल्कुल लोअर लोअर पे चली गई है। अब लोअर पे चली जाती है, मुड़कर बिल्कुल नीचे अगर आ जाती है तो ऐसी जातिका के इमेजिनेशन, उनकी कल्पना शक्ति बहुत तीव्र हो जाती है और विचारों का संकलन मन में सतत होता है, गहन होता है। और ऐसे लोग चौबीसों घंटे कुछ ना कुछ मन में उनके चलता रहता है। यदि ऐसी जाति का राइटर बन जाए तब बहुत विहंगम करियर बना बना सकती हैं, क्योंकि जो मन में विचार आते हैं, एक लेखक के मन में अगर विचार आते हैं तो वो उसे लिख पाएगा, उसे लिपिबद्ध कर पाएगा। लेकिन अगर वो लेखक नहीं है तो वही विचार उसको बार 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 मन में आएंगे और व्यक्ति परेशान हो जाएगा। मुड़कर लाइन अगर चंद्र पर्वत के लोअर मून पे चली जाए तो व्यक्ति को नींद आने में भी परेशानियां होती हैं। कुछ प्रॉब्लम मैं यहाँ पे मून में देख पा रहा हूँ। देखिए, ये मून का पर्वत है, ये चंद्रमा का पर्वत है और यहाँ से मुझे थोड़ा सा डिप्रेशन लग रहा है, लेकिन चंद्रमा बना बहुत अच्छा है। ये सब line foreign settle, foreign visit की, फॉरेन कंट्री विजिट की लाइन बता रही है। ऊपर की लाइन दूर की कंट्री जैसे अमेरिका, यूरोप, बीच की थोड़ा आसपास के, और सबसे नीचे वाला जो अगर लाइन बनी हुई है इस प्रकार, तो इंडिया के आसपास हम समझ सकते हैं जो कंट्रीज़ हैं उसमें ज़रूर विज़िट करेंगी। तो अब इनकी तो इतनी सारी लाइनें हैं, तीन तरीके से तीनों श्रेणियों में पूरा कर रहे हैं, तो इनको तो वर्ल्ड टूर ये करेंगी ही करेंगी और एक नहीं कई बार करेंगी। माइंड लाइन एक शाखा तो इनकी नीचे चली जाती है, देखिए। अब एक दूसरी शाखा यहाँ से निकलती है। ये कितनी कितनी सुंदर शाखा निकली है, देखिए ये सुंदर शाखा निकलकर और ये इनके बुध बुध पर्वत पे चली गई है, व्यावसायिक पर्वत पे चली गई। माइंड और बुध, बुध है हमारा व्यवसाय और माइंड है हमारी मन की ताकत। देखिए दोनों जुड़ गए हैं, यहाँ से दोनों जुड़ गए हैं। तो इनके माइंड में से कुछ ऐसा आइडिया निकलेगा और उससे ये धन कमा लेंगी। तो क्या इनके बुध पर्वत पे हमें कोई ट्रायंगल देखने को मिल सकता है? देखते हैं। देखिए एक, एक बुध, एक बुध पर्वत पे एक इनका ट्रायंगल बना हुआ है, ये इनकी मैरिज की लाइन आ रही है और उससे दूर हटके एक ट्रायंगल बना हुआ। इस प्रकार बन जाए व्यक्ति के आइडियाज़ बहुत गहन हो जाते हैं, बहुत सतत हो जाते हैं और बहुत हम उसे कह ले प्रासंगिक हो जाते हैं। ऐसे व्यक्ति आइडिया लगाकर कुछ डिवाइस बना लेते हैं, कुछ कंसेप्ट बना लेते हैं और उसको बेच कर उससे पैसा कमाते हैं। तो ये बहुत सुंदर रेखा इनके हाथ में बनी है और इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस से पैसा कमाना बिल्कुल ये ट्रायंगल बता रहा है कि ये कुछ ऐसा निर्माण करेंगी या कुछ ऐसी डिस्कवरी करेंगी, इन्वेंशन करेंगी जो इन्होंने किया ही हुआ है। अब आइए एक लाइन और है जो माइंड लाइन से निकल कर और इनके मून पे आ रही है, अपर मून पे। तो जब अपर मून पे आ जाती है, देखिए इस प्रकार लाइन निकली है और इनके अपर मून पे गई है। तो जब अपर मून पे आ जाती है तो व्यक्ति के जो विचार होते हैं वो बहुत उच्च विचार होते हैं। मैनेजमेंट, लॉ, फिर हाँ लैंग्वेजेस हम जो बोलते हैं, इसमें हमारा माइंड बहुत चलता है। लॉ से हमें पैसा मिल सकता है, आ, हमको मैनेजमेंट से हमें पैसा मिल सकता है। तो ये सब क्षेत्रों में, ये सब क्षेत्रों में जातिका जा सकती है। और इस तरीके से लाइन अगर निकल जाए बीचों बीच में से, यहाँ से निकल जाए, झटके का धन भी ये पूरी तरह देने की कोशिश करती है। इनको झटके का धन मिलेगा क्योंकि इनकी माइंड लाइन एक बीच बीचों इस इस एरिया में से अगर कोई माइंड लाइन ब्रांच करती है, या मान लीजिए माइंड लाइन नहीं है, स्टार्ट से यहाँ से नहीं है, मान लीजिए यहाँ लाइन नहीं है, लेकिन ये लक लाइन है और यहाँ से भी निकल जाए कोई लाइन बीचों बीच में, झटके का धन देती है। लॉटरी, सट्टा, व्यापार, व्यापार में भी आपको दस दस गुना, बीस भी, आपने कभी सोचा नहीं है कि आपको इतनी सफलता मिलेगी। ये ये दोनों लाइनें दे रही हैं, ये झटके का धन ऐसी जातिका को बता रही हैं। और झटके का धन इनको पहले भी मिला हुआ है, एक बहुत बड़ा फ़ायदा जीवन में मिलता है, कई बार मिलता है, क्योंकि व्यक्ति को पता नहीं ये सब ये सब राहु के पास में से निकलने दूसरों के नुकसान से भी हमें फ़ायदा हो सकता है, जैसे वकील, डॉक्टर, कंसल्टेंट, इन लोगों इन लोगों को फ़ायदा दूसरों के नुकसान से भी होता है। तो ये अकस्मात और झटके का धन देने वाली दोनों माइंड लाइन बनी हुई है और ये इनकी मेन माइंड लाइन बनी हुई है। कितनी सशक्त है ये लाइनें और तीन तरीके से ब्रांचिंग कर ली है, तो आप समझिए कि इनका माइंड कितना स्ट्रांग है। यहाँ पे एक पहले ही बना हुआ है जो इनको बता रहा है कि कुछ ऐसी वैज्ञानिक खोज ये करेंगे और इससे उनको बहुत लाभ मिलेगा, धन मिलेगा, नाम मिलेगा, शोहरत मिलेगी। इनका मनी का ट्रायंगल देखिए, इस तरीके से ट्रायंगल बनता है मित्रों, मनी का बहुत अच्छा बना हुआ है और पूरी माइंड लाइन से, माइंड लाइन पर ही ये ट्रायंगल बना हुआ है। अब मैं जो इसमें एक ट्रायंगल में और देख पा रहा हूँ, देखिए ट्रायंगल के ऊपर भी एक ट्रायंगल बना हुआ है। यही ट्रायंगल है जो हमें आइडिया से धन देता है। अगर आइडिया से हमें धन मिलना है तब हमें क्या होगा, एक ट्रायंगल तो बना हुआ, उसके ऊपर एक ट्रायंगल और मिलेगा, तब हमें ये ये पक्का प्रतीत हो जाता है कि ऐसी जातक या जातिका को आइडिया, अपने आइडिया से, अपने दिमाग से वो लक्ष्मी उत्पन्न करते हैं। थोड़ा सा अगर मैं इनका इनका व्यवसाय कैसा होगा तो मैं व्यवसाय भी देख लेता हूँ। देखिए ये लाइन व्यवसाय की लाइन जा रही है, बहुत अच्छी है और पूरे बुध पर्वत की तरफ जा रही है और यहाँ पे बहुत सारी इसने ब्रांचिंग भी कर ली है, तो व्यवसाय की लाइन बहुत अच्छी है। व्यवसाय की लाइन में मुझे थोड़ी सी कमी लग रही है क्योंकि ये थोड़ा सा वीक पड़ रही है। क्यों वीक पड़ रही है? क्योंकि यहाँ इसने एक यव बना लिया है। देखिए ये यव, ये वाला यव नहीं होना चाहिए, बस इनको ये यव दूर करना है। ये एक थोड़ा सी, थोड़ी सी कुटिलता आ गई है इस लाइन में इस यव के कारण, बस इनको ये यव दूर करना है। और बुध, बुध का मैं इनको एक मंत्र व्हाट्सएप करूँगा जिससे इनका बिजनेस, लेकिन देखिए अभी यव ऊपर ही बना हुआ है लेकिन इनके मनी ट्रायंगल को उसने टच नहीं किया है और ना ये वाले ट्रायंगल को टच किया हुआ है, तो इनका धन अभी सुरक्षित है, इनका धन सुरक्षित है, लेकिन जो ये ग्रोथ चाह रही हैं वो नहीं मिल पाएगा क्योंकि बुध, बुध, बुध की लाइन जो है, बुध पर्वत की लाइन जो है, मरकरी की जो लाइन है वो वीक है और मरकरी की लाइन ही हमें सेहत भी बताती है हमारी, तो इनको सेहत का भी अपना ख्याल रखना होगा।
मित्रों, इस प्रकार की लाइन दिव्य लोगों के पास होती है और ऐसे लोग भगवान से खुश नसीबी लिखवा के लाते हैं, जीवन इनका आसान होता है। और ऐसे लोग थोड़ी मेहनत करके, रेक्टेंगुलर हथेली बताई रही है तो बोलकर काम करके और अथा धन महालक्ष्मी कमाते हैं। इन इन जातिका को मेरी समस्त शुभकामनाएं हैं। एक बुध पर्वत की लाइन जो है वो थोड़ा सा मुझे गड़बड़ दिख रही है और मैं इनको उपाय दे रहा हूँ। मित्रों, आशा करता हूँ आपको मेरा ये मूल्यांकन वीडियो पसंद आया होगा। माइंड लाइन के ऊपर बहुत विशिष्ट माइंड लाइन है इनकी। मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। ना पसंद आए तो डिसलाइक ज़रूर करिए। श्री गणेशाय नमः। माँ सरस्वती नमस्तुभ्यम। बने रहिए, स्टे ट्यून्ड।